आज हम बात करेंगे भारत और nepal के बीच बन रहे सारे के सारे रेलवे लाइंस के बारे में। जानेंगे वर्तमान में कौन से रेलवे लाइंस बन रहे हैं और उससे पहले हम भारत nepal के रेलवे इतिहास को देखते हैं। भारत और nepal के बीच पहली रेलवे लाइन 1927 में ब्रिटिश द्वारा रक्सौल और अमलेखगंज के बीच बनाई थी। यह 39 किलोमीटर का स्ट्रेच नैरो गेज के ट्रैक से बना था। दूसरा रेलवे लाइन jaynagar और जनकपुर के बीच 1937 में बनी थी। इसको बाद में बीजलपुरा तक एक्सटेंड किया गया था। इस रेलवे लाइन की लंबाई 45 किलोमीटर्स थी। तो nepal में सिर्फ ये ही दो रेलवे लाइंस बना था जो नैरो गेज का था और दोनों के दोनों रेलवे लाइंस भारत से जुड़ा था। इसी बात से आपको ये पता चल जाएगा कि भारत और nepal का संबंध पहले ही से ही काफ़ी जुड़ा हुआ है। दोस्तों, ये जो सेकेंड रेलवे लाइन है jaynagar से बीजलपुरा के बीच, इसे 2001 में फिजिबल ना होने के कारण बंद करा दिया गया था। इंडियन रेलवेज़ ने jaynagar से जनकपुर तक 2018 में नैरो गेज को ब्रॉड गेज में कन्वर्ट किया। जनकपुर से कुर्था के बीच का रेलवे लाइन 2021 अक्टूबर में रेडी हो गया। कुर्था से बीजलपुरा का सेक्शन ऑलमोस्ट बनकर तैयार है और बीजलपुरा से बर्डीबास का सेक्शन का लैंड एक्विजिशन कंप्लीट हो चुका है। jaynagar से बर्डीबास का सेक्शन 69 किलोमीटर लंबा है, जो कि पूरे प्रोजेक्ट को भारतीय सरकार फंड कर रही है, जिसकी लागत इंडियन रुपीज़ में 784 करोड़ है। इस प्रोजेक्ट को बिल्ड एयरकॉन कर रही है। प्रोजेक्ट का फेज़ वन यानी कि jaynagar और कुर्ता के बीच ट्रेन का सफल परीक्षण हो चुका है, जहां ट्रेन को 110 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलाकर देखा गया। और अगर हम लाइन वन की बात करें जो था रक्सौल और अमलेखगंज के बीच में, तो इसको 1965 में ही बंद करा दिया गया था त्रिभुवन हाईवे बनने के बाद में। भारतीय रेलवे ने 2005 में रक्सौल से सिरसिया के बीच नैरो गेज को ब्रॉड गेज में कन्वर्ट किया। सिरसिया इसे बीरगंज के नाम से भी जानते हैं। ये nepal का इनलैंड कंटेनर डेपो है। कोलकाता पोर्ट से सारे इम्पोर्टेड आइटम्स यही आते हैं और बाद में फिर nepal के दूसरे शहरों में बाय ट्रक माल को पहुंचाया जाता है। अब इसी वर्ष के अक्टूबर में भारत और nepal ने raxaul kathmandu railway line के लिए एमओयू साइन किया है। इंडियन रेलवेज रक्सौल से काठमांडू ब्रॉड गेज का रेलवे लाइन कंस्ट्रक्ट करेगी, जिसका कॉस्ट होगा 3.2 बिलियन डॉलर्स और ये कॉस्ट nepal की सरकार उठाएगी। रक्सौल से काठमांडू तक लगभग 130 किलोमीटर से 190 किलोमीटर तक ट्रैक बिछाया जाएगा। इसका फाइनल अलाइनमेंट डीपीआर बनने के बाद पता चलेगा। nepal और भारत के बीच और भी कई सारे रेलवे प्रोजेक्ट्स का काम चालू है, जैसे कि Jogbani Biratnagar railway line, ये 18.6 किलोमीटर का रेलवे लाइन है, जिसमें 10 किलोमीटर का काम पूरा हो चुका है। अगर हम और दूसरे प्रोजेक्ट्स की बात करें तो उत्तर प्रदेश के बाबागंज से नेपालगंज, बरहनी से काठमांडू, कुशीनगर से कपिलवस्तु, नौतनवा से भैरवा, न्यू जलपाईगुड़ी से काकरभिट्टा, ये सारे प्रोजेक्ट से भारत और नेपाल के इंडस्ट्रीज़ को बहुत फ़ायदा होगा, क्योंकि लॉजिस्टिक्स कॉस्ट कम होगा, साथ ही साथ पर्यावरण के लिए भी बहुत अच्छा है। दोस्तों, नेपाल में चाइना भी रेलवे प्रोजेक्ट्स पे काम करना चाहता है। वो बना रहा है केरुंग से रेलवे लाइन टू पोखरा, काठमांडू और लुम्बिनी। बट मुझे ऐसा लगता है ये चाइना सिर्फ स्ट्रेटेजिकली एडवांटेज के लिए कर रहा है और भारत द्वारा नेपाल में जो प्रोजेक्ट्स चल रहा है वो ज़्यादा फिजिबल है। आपकी क्या राय है इस पर कमेंट करिएगा। उम्मीद है आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया।